नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं SHERBAAJ series की एक और मज़ेदार comics, SHERBAAJ और SARPCHADI KA RAHASAY PART 3। फिर जोंगा ने जैसे ही उठने की कोशिश की, SHERBAAJ का नपा तुला हाथ उसकी कनपट्टी से टकराया। जोंगा बेहोश होकर वहीं ढेर हो गया। तब तक शोर शराबा सुनकर हजारिका की आंखें भी खुल गई थी। वह वहां आ पहुंचा था। अरे, यह तो तबाला का आदमी है। हाँ, इसे उसने सर्प छड़ी रखने के लिए भेजा था, लेकिन सर्प छड़ी तो इसके पास नजर नहीं आ रही है। यह अपना काम पूरा कर चुका है, छड़ी तुम्हारे कमरे में पहुंच चुकी है। ओह, अब इसका क्या करें? यह तबाला का खास आदमी है, यह उसके बारे में हमें बहुत कुछ बता सकता है, इसलिए हम इसे रात भर अपनी कैद में रखेंगे और सुबह इसका मुंह खुलवाने के बाद इसे पुलिस के हवाले कर देंगे। लेकिन अगर यह वापस नहीं पहुंचा तो तबाला को शक हो सकता है। तुम यह भूल रहे हो हजारिका कि तबाला ने इसे यही रुककर तुम पर नजर रखने का आदेश दिया था, अतः इसके न लौटने से उसे कोई शक नहीं होगा। तत्पश्चात SHERBAAJ ने जोंगा के हाथ पैर बांध दिए और उसी कमरे में बंद करके हजारिका के साथ बाहर निकल गया। उस रात भोजन आदि से निवृत्त होने के बाद SHERBAAJ पूरी तैयारी के साथ हजारिका के कमरे में जा बैठा। वॉकी टॉकी उसने ऑन कर रखा था ताकि तबाला की झोपड़ी में होने वाली गतिविधियों की जानकारी उसे मिलती रहे। ठीक 11 बजे उन्हें वॉकी टॉकी पर मंत्र जाप के शब्द उभरते सुनाई देने लगे, जो थोड़ी देर बाद ही विचित्र से शोर में बदल गए। लगभग एक घंटे तक यही प्रक्रिया जारी रही। फिर अचानक शोर शांत हो गया। ठीक उसी समय हजारिका SHERBAAJ का ध्यान सर्प छड़ी की तरफ आकर्षित करता हुआ चीख उठा, SHERBAAJ उधर देखो, सर्प छड़ी हिल रही है। ओह! तभी अचानक छड़ी किंग कोबरे का रूप धारण कर फुंफकार उठी। ओह, तो यह है सर्प छड़ी का रहस्य। माय गॉड, यह कैसा चमत्कार है। दूसरे ही पल कोबरा फुफकारता हुआ हजारिका की तरफ लपका, लेकिन SHERBAAJ बीच में आ गया। जैसे ही SHERBAAJ ने स्टिक से कोबरे का फन दबाने की कोशिश की, कोबरा उछलकर दूर हट गया। तुम दूर ही रहो हजारिका, यह खतरनाक नाग किंग कोबरा है। इसे भारत में हेम दरियात के नाम से जाना जाता है। इसका इरादा तुम्हें डसने का है। ओह, लेकिन यह मुझे क्यों डसना चाहता है? क्योंकि ओझा तबाला ने इसे तुम्हें खत्म करने के लिए भेजा है। कहने के साथ ही SHERBAAJ कोबरे की तरफ पलट पड़ा। कोबरा एक बार फिर आक्रमण की तैयारी कर चुका था। ओह, यह तो उड़कर वार करने की तैयारी में है। SHERBAAJ का ख्याल गलत नहीं था। दूसरे ही पल कोबरा हवा में तैरता हुआ SHERBAAJ पर झपटा, लेकिन SHERBAAJ छलांग लगाकर उसके सामने से हट गया। कोबरा दीवार से टकराकर फर्श पर आ गिरा। गिरते ही वह तेजी से पलट पड़ा, किंतु तभी SHERBAAJ ने स्टिक से अग्रभाग से उसका फन दबोच लिया। अब बचकर कहाँ जाएगा? लेकिन इससे पहले कि SHERBAAJ कोबरे को विवश कर अपने काबू में करता, वह बड़ी चपलता से स्टिक की गिरफ्त से निकल गया। कोबरे को मुक्त होते देख हजारिका चिल्लाया, SHERBAAJ, इसे जिंदा पकड़ना मुश्किल है, खत्म कर दो इसे। सब्र से काम लो हजारिका, मैं उसे गोली से नहीं अपनी एड़ी से कुचलकर मारना चाहता हूँ। फिर SHERBAAJ और कोबरा के मध्य जिंदगी और मौत की जंग शुरू हो गई और फिर अचानक कोबरा SHERBAAJ के शिकंजे में फंस गया।
बच्चू, आ गया ना मेरे चंगुल में। किल it SHERBAAJ. और फिर SHERBAAJ ने अपने जूते की एड़ी से कोबरे का फन कुचल डाला। परंतु दूसरे ही पल SHERBAAJ और हजारिका चौंक उठे। ओह, कोबरा फिर छड़ी में तब्दील हो गया, लेकिन इस छड़ी का सर टूट चुका है। ओझा की तंत्र शक्ति नष्ट हो चुकी है। अब हमें क्या करना चाहिए? हमें फौरन तिन्नाली गांव जाना होगा। यही मौका है जब हम ओझा से उसका हर अपराध कबूलवा सकते हैं। तुम इंस्पेक्टर गोगोई को फ़ोन कर दो, वह भी वहां पहुंच जाएगा। ठीक है, लेकिन जोंगा, उसे हम अपने साथ ले चलेंगे। तत्पश्चात हजारिका इंस्पेक्टर गोगोई को फ़ोन करने चला गया। लगभग पंद्रह मिनट बाद SHERBAAJ और हजारिका जोंगा को साथ ले तिन्नाली गांव की ओर रवाना हो चुके थे। भोर होने से पहले ही वे ओझा तबाला के निवास पर पहुंच चुके थे। झोपड़ी के बाहर पुलिस और कुछ आदिवासियों को खड़े देख वे समझ गए कि इंस्पेक्टर गोगोई उनसे पहले ही वहां पहुंच गया है। जोंगा को एक सिपाही की निगरानी में छोड़ SHERBAAJ और हजारिका भीड़ में रास्ता बनाते हुए झोपड़ी में पहुंच गए, लेकिन झोपड़ी में कदम रखते ही वे चौंक पड़े। ओह, इसे क्या हुआ? He is dead. मेरे यहाँ पहुंचने से पहले ही यह दम तोड़ चुका था। मैंने पूछताछ की, लेकिन कोई भी ओझा की मौत का कारण नहीं बता पाया। शायद तंत्र विद्या के गलत प्रयोग के कारण ही यह अपनी जान गंवा बैठा है। कुछ भी हो, ओझा के मर जाने से अंग्रेज तस्करों तक पहुंचने के रास्ते फिर बंद हो गए हैं। यह तो बहुत बुरा हुआ। अभी हमारी उम्मीद खत्म नहीं हुई है। ओझा का खास आदमी जोंगा हमारे कब्जे में है। हमें उससे पूछताछ करनी चाहिए। वह अंग्रेज तस्करों के बारे में जरूर कुछ जानता होगा। जोंगा कहाँ है? बाहर है, मैं उसे अभी अंदर ले आता हूँ। इतना कह हजारिका फौरन बाहर चला गया। थोड़ी देर बाद जब वह लौटा तो जोंगा उसके साथ था। इंस्पेक्टर गोगोई उसे देखते ही गुर्राया, तू ओझा के बारे में क्या जानता है? जल्दी बोल। मैं कुछ नहीं जानता दरोगा बाबू, मुझे कुछ नहीं मालूम। तड़ाक, आह, जल्दी बोल हरामजादे, वरना मार मार कर तेरी चमड़ी उधेड़ दूंगा। आई, चटाक, आह, बोल, कालू राम की हत्या किसने की? सर्प छड़ी लेकर तू फॉरेस्ट बंगले पर क्यों गया था? बताता हूँ, बताता हूँ साहब, मुझे मत मारो। तत्पश्चात जोंगा ने तुरंत बोलना शुरू कर दिया। गुरुजी ने मुझे हजारिका साहब के कमरे में सर्प छड़ी रख आने का आदेश दिया था। मैं ही वह सर्प छड़ी कालू राम के कमरे में भी रख कर आया था। तब भी गुरुजी को किसी को खत्म करना होता तो वह मुझे सर्प छड़ी उसके घर में रख आने को कहते थे। वह जैसा कहते थे मैं वैसा ही करता। इसके अलावा मैं कुछ नहीं जानता। तू अंग्रेज तस्करों के बारे में क्या जानता है? इस समय वे कहाँ हैं? तब जोंगा ने अंग्रेज तस्करों के गुप्त ठिकाने का पता इंस्पेक्टर गोगोई को बता दिया। इंस्पेक्टर गोगोई दो सिपाहियों को साथ ले वहां से चल पड़ा। जब SHERBAAJ उसके पीछे जाने लगा तो हजारिका बोला, SHERBAAJ, हम वहां जाकर क्या करेंगे? पुलिस अपना काम खुद कर लेगी। हजारिका, तुमने जिन अंग्रेज तस्करों का नाम लिया वे इतनी आसानी से पुलिस की गिरफ्त में नहीं आएंगे। पुलिस को हमारी मदद की ज़रूरत पड़ सकती है। इतना कह SHERBAAJ हजारिका के साथ जीप में बैठ इंस्पेक्टर गोगोई के पीछे चल पड़ा।
उधर तस्कर जैक अपने साथी डेविड से कह रहा था, डेविड, सुबह होने वाली है, हमें चुपचाप यहाँ से खिसक लेना चाहिए। मुझे यहाँ के हालात ठीक नज़र नहीं आ रहे हैं। तुम ठीक कहते हो, अब यहाँ रुकना खतरे से खाली नहीं है। वह ओझा का बच्चा खुद तो फंसेगा ही, हमें भी फंसवा देगा। डेविड के सहमत होते ही दोनों तैयार होकर झोपड़ी से बाहर निकल आए। तभी पुलिस जीप को झोपड़ी के सामने आकर रुकते देख डेविड चीखा, पुलिस, भागो! खतरे का आभास होते ही दोनों पलटकर विपरीत दिशा में भाग लिए। उन्हें भागते देख इंस्पेक्टर गोगोई छलांग लगाता हुआ जीप से उतरा और उन्हें ललकारता हुआ गरजा, रुक जाओ वरना गोली मार दूंगा। लेकिन डेविड और जैक नहीं रुके। जल्द ही वे एक चट्टान की आड़ में पहुंच गए। अपने आप को सुरक्षित पाते ही दोनों ने पुलिस पर फायरिंग शुरू कर दी। गोलियों की आवाज़ सुन SHERBAAJ जीप रोकते हुए बोला, जिस बात का डर था वही हुआ। वे इंस्पेक्टर गोगोई के सामने आसानी से घुटने नहीं टेकेंगे। तो फिर अब क्या किया जाए? हमें उन बदमाशों को पीछे से घेरना होगा। फिर SHERBAAJ अपना रिवॉल्वर निकालकर जीप से उतरा और बोला, आओ मेरे साथ, चलो। उधर जैक पुलिस की तरफ से हमला जारी देख डेविड से बोला, डेविड तुम माल लेकर निकल जाओ, मैं पुलिस को रोकता हूँ। लेकिन तुम मेरी चिंता मत करो, अगर मैं पकड़ा भी गया तो पुलिस को मेरे विरुद्ध कोई सबूत नहीं मिलेगा। ठीक है, मैं चलता हूँ, बाद में मुलाकात होगी। इतना कह डेविड धीरे धीरे पीछे खिसकने लगा। अभी वह आठ दस कदम का ही फासला तय कर पाया था कि रिवॉल्वर की नाल उसकी कनपट्टी से आ सटी। कहाँ भाग रहे हो बच्चू, मौत तो तुम्हारे सिर पर खड़ी है। ओह! SHERBAAJ की आवाज़ सुन जैक तेजी से पलट पड़ा, लेकिन इससे पहले कि उसकी बंदूक SHERBAAJ को निशाना बनाती, SHERBAAJ का रिवॉल्वर गरज उठा। SHERBAAJ को अपनी तरफ से लापरवाह देख डेविड ने उसे अपनी गन का निशाना बनाना चाहा, लेकिन तुरंत ही उसे नतीजा भुगतना पड़ा। आई! फिर इससे पहले कि वे संभल पाते, SHERBAAJ और हजारिका ने उन्हें अपनी गिरफ्त में ले लिया। कुछ ही क्षणों बाद इंस्पेक्टर गोगोई अपने सिपाहियों के साथ वहां पहुंच गया। वह डेविड और जैक को अपनी हिरासत में लेने के बाद SHERBAAJ से बोला, आपकी मदद का बहुत बहुत धन्यवाद मिस्टर SHERBAAJ. यह तो मेरा फर्ज था इंस्पेक्टर। तत्पश्चात SHERBAAJ और हजारिका इंस्पेक्टर गोगोई से विदा ले वापस लौट पड़े। फॉरेस्ट बंगले में पहुंच स्नान आदि से निर्वृत्त हो नाश्ता करने के लिए वे डाइनिंग टेबल पर एकत्रित हुए तो SHERBAAJ बोला, हजारिका तुम्हारी परेशानी तो खत्म हुई, अब सोचता हूँ मुझे भी यहाँ से चल देना चाहिए। लेकिन इतनी जल्दी, कुछ दिन रुक जाते तो मुझे खुशी होती। मैं फिर आऊँगा रूबी, और तब तक यहाँ रहूँगा जब तक तुम चाहोगे। जानता हूँ जब तुम जाने की सोच ही चुके हो तो मेरे रोके से नहीं रुकोगे, पर जाने से पहले इतना ज़रूर बता दो कि मैं उस खंडित सर्प छड़ी का क्या करूं। ओझा तबाला की मौत के साथ ही सर्प छड़ी का महत्व भी खत्म हो चुका है, पर तुम उसका विसर्जन नदी में कर देना। तत्पश्चात वे नाश्ता करने में व्यस्त हो गए। नाश्ता समाप्त करने के बाद SHERBAAJ ने अपना सामान पैक कर लिया। रूबी हजारिका उसे जोरहाट टैक्सी स्टैंड तक छोड़ आया था। तब SHERBAAJ उससे विदा ले टैक्सी में बैठा गुवाहाटी के लिए रवाना हुआ तो हजारिका की आंखें बरबर छलछला उठी। SHERBAAJ, तुम सचमुच महान हो, ईश्वर तुम्हें लंबी उम्र दे।
तो यह थी SHERBAAJ series की एक मज़ेदार comics. ऐसी ही मज़ेदार comics के लिए बने रहें मेरे साथ और हाँ, मेरे channel को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।